तो हम लोग डिजिटल का फर्स्ट चैप्टर नंबर सिस्टम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। नंबर सिस्टम में आप लोग हेडिंग दीजिएगा chapter first number system. Number system. Number system में हम लोग जो पहला हेडिंग देंगे, हम लोग का पहला हेडिंग रहेगा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आप लोग लिखेंगे a number, a number system, a number system with base, base को हम और क्या बोलते हैं, रेडिक्स, बेस, और इसको हम लोग रेडिक्स भी बोलते हैं। रेडिक्स आर, रेडिक्स को हम लोग आर से डिनोट करते हैं। विथ बेस और radix R will have, will have, will have R different, R different digit, R different digit and they are, they are from 0 to r minus 1। मतलब कि हम लोग एक जनरल नंबर सिस्टम का बात करें तो जनरल ने-, अ, जो नंबर सिस्टम होता है उसका कुछ एक बेस होता है जिसको कि हम लोग बेस या रेडिक्स बोलते हैं। कोई भी नंबर सिस्टम का बात करेंगे तो उसमें एक हमारा रेडिक्स होगा, उसका बेस होगा और उसी के अकॉर्डिंग वो नंबर सिस्टम हमारा बनेगा। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल आपको हम दे सकते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में आप लोग लिख सकते हैं decimal Decimal number system, decimal number system, decimal number system जो है इसका बेस कितना होता है? इसका बेस होता है टेन, रेडिक्स और बेस, इसका रेडिक्स कितना होता है? टेन होता है। तो इसमें डिजिट कितना होता है? That is R equal to ten होता है। कौन से सिस्टम का बात हो रहा है? डेसिमल नंबर सिस्टम का। डेसिमल नंबर सिस्टम में आपका जो बेस होता है वो टेन होता है। तो इसमें टोटल कितना डिजिट हो जाएगा? टोटल टेन डिजिट हो जाएगा। कहाँ से लेके कहाँ तक? Zero one two three four five six seven eight nine. ये आपका हो गया जीरो से लेके आर माइनस वन। आर का वैल्यू कितना है? आर इक्वल टू है टेन। तो ये सिस्टम कहाँ तक जाएगा? R minus one means ten minus one means nine तक। जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा? यहाँ हम लिखे हैं जीरो से लेके आर माइनस वन तक ये सिस्टम जाएगा। तो हम एक जनरल सिस्टम का बात कर रहे हैं, जनरल नंबर सिस्टम का। तो कोई भी नंबर सिस्टम का एक रेडिक्स होता है, बेस, और वो नंबर सिस्टम जो होता है जीरो से आर माइनस वन तक उसके डिजिट होते हैं। ठीक है, तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अब हम इस कुछ और एग्जाम्पल आपको देंगे तो क्लियर हो जाएगा। ये आप लोग नोट कर लिए। अब हम एक जनरल चार्ट बना ले रहे हैं, इसमें हम लोग लिख लेंगे नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम, और यहाँ लिख लेंगे different digit, different digit of that number system. उस नंबर सिस्टम का कौन कौन सा डिजिट है वो, है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, अगर पहला बात करेंगे हम लोग बाइनरी नंबर सिस्टम का, binary number system, number system, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसका बेस कितना हो जाएगा, इसका बेस हो जाएगा टू, बेस हो जाएगा टू, आर का वैल्यू कितना हो गया, टू हो गया। तो ये कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, जीरो और R minus one, R minus one का मतलब टू माइनस वन, तो कितना जाएगा, कोई भी नंबर सिस्टम कहाँ तक वेरी करता है, zero to R minus one. यहाँ पे आर का वैल्यू कितना है बाइनरी में, बाइनरी में आर का वैल्यू है टू, तो ये सिस्टम कहाँ तक जाएगा? टू माइनस वन तक, माने उसका हाईएस्ट डिजिट क्या होगा? वन होगा, हाईएस्ट डिजिट होगा वन। तो बाइनरी नंबर सिस्टम जो होगा वो जीरो और वन दो ही डिजिट से मिलके बनेगा, इसमें टू देखने को नहीं मिलेगा। कितना भी बड़ा नंबर बनाइएगा अगर बाइनरी फॉर्म में रहेगा तो, तो आपको किसका यूज करके लिखना है? जीरो एंड वन का ही यूज करके लिखना है। जैसे एग्जाम्पल मान लीजिए बाइनरी सिस्टम में आपको लिखना है थ्री लिखना है, बाइनरी सिस्टम में आपको क्या लिखना है? थ्री लिखना है। तो थ्री को कैसे लिखेंगे? वन वन, इसको थ्री बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? थ्री बोलेंगे। किस सिस्टम में? बाइनरी सिस्टम में इसको थ्री बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमको कोई भी नंबर लिखना रहेगा, छोटा बड़ा, निगेटिव या पॉजिटिव या दशमलव में हो, फ्रैक्शन में हो, सब का हम लोग लिखेंगे जीरो एंड वन का यूज करके। इस सिस्टम में टू थ्री फोर कभी देखने को नहीं मिलेगा, कितना भी बड़ा नंबर होगा उसको हम लोग लिखेंगे जीरो एंड वन का यूज करके, ठीक है। ये चीज क्लियर हुआ। जैसे कि मान लीजिए आपको लिखना है ट्वेल्व लिखना है, तो कैसे लिखिएगा? ये हो गया आपका ट्वेल्व, ये हो गया आपका ट्वेल्व। कैसे लिखते हैं आगे हम बताएंगे। तो ये अब आपका हो गया twelve, one one zero zero, ये हो गया आपका ट्वेल्व। बाइनरी सिस्टम में ट्वेल्व कैसे लिखेंगे? बारह लिखना है तो कैसे लिखेंगे? वन वन जीरो जीरो, इसको बोलेंगे ट्वेल्व। ये है आपका ट्वेल्व बाइनरी सिस्टम में। कहने का मतलब कि कोई भी नंबर लिखना होगा तो आपको जीरो एंड वन का यूज करके ही लिखना है। ये चीज क्लियर हो गया। सारे सिस्टम के लिए बात अप्लाई होगा। कितना भी बड़ा नंबर, कितना भी छोटा नंबर लिखना है, निगेटिव नंबर लिखना है, पॉजिटिव नंबर लिखना है या फ्रैक्शन नंबर लिखना है, आपको उसी सिस्टम का डिजिट यूज करना है जिस सिस्टम में आप उसको लिखना चाह रहे हैं। जैसे अगर आप बाइनरी सिस्टम में लिखेंगे तो आपको कौन सा डिजिट यूज करना है? जीरो और वन का यूज करना है। इसी का यूज करके कोई भी नंबर आपको लिखना है। अब उम्मीद है कि आप लोगों को ये पॉइंट पूरा क्लियर हो गया होगा। जिस सिस्टम में लिखना है उसी के डिजिट को यूज करना है। तो ये क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग एक और सिस्टम, दूसरा सिस्टम एक लिखते हैं यहाँ पे बोर्ड पे, आप लोग नोट करते जाएंगे। दूसरा मेरा सिस्टम है octal, octal number system. Short में लिखे, इसको आप लोग लिख लीजिएगा। इसका बेस कितना होता है? इसका जो बेस होता है वो होता है आठ। तो इसका डिजिट कहाँ तक जाएगा? आप, आप, आप खुद बोलिए। Zero one two three four five six seven तक जाएगा। इसका हाईएस्ट डिजिट कितना होगा? सेवन होगा, क्योंकि आर का वैल्यू क्या है यहाँ पे? आर का वैल्यू है एट। यहाँ आर का वैल्यू कितना था? टू था। तो आर का वैल्यू है एट। तो इसमें जो नंबर यूज करेंगे इस सिस्टम में कोई भी नंबर को आपको लिखना होगा तो इसी का यूज करके लिखना है zero one two eight zero one two three four five six seven, इसी का यूज करके आपको लिखना है। आगे बहुत सारा एग्जाम्पल मिलेगा, आप लोग को सारा चीज़ क्लियर होते जाएगा। अभी ये समझ में आ गया। थर्ड सिस्टम हम लोग के पास जो है, जो पॉपुलर नंबर सिस्टम है उसका हम सिर्फ बात कर रहे हैं, तो वो हो गया hexa hexadecimal, decimal, hexadecimal. इसका बेस कितना होता है? Hexadecimal number system. Hexadecimal number system में आर का जो वैल्यू होता है ये होता है सोलह। तो इसका डिजिट कहाँ से कहाँ तक होगा? Zero one two three four five six seven eight nine, और यहाँ पे टेन को ए बोलते हैं। हेक्साडेसिमल सिस्टम में टेन को क्या बोलते हैं? ए बोलते हैं। तो ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, मतलब कहाँ तक जाएगा ये? एफ तक जाएगा। नाइन तक इसमें ऐसे रहता है। और हेक्साडेसिमल में टेन को हम लोग ए लिखते हैं, कैपिटल ए, और उसके बाद से इलेवन को बी, ट्वेल्व को सी, थर्टीन को डी, फोर्टीन को ई, फिफ्टीन को एफ लिखते हैं। तो ये कहाँ तक जाएगा? सोलह है आर का वैल्यू तक कहाँ तक जाएगा? पंद्रह तक ये जाएगा। तो पंद्रह हेक्साडेसिमल में पंद्रह का मतलब क्या हुआ? एफ को पंद्रह बोलते हैं, फिफ्टीन बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हेक्साडेसिमल सिस्टम। अगला हम लोग लिखेंगे जो आप हम लोग यूज करते हैं मैथ में, डेसिमल, जो बता चुके हैं, decimal number system. Decimal number system में आर का वैल्यू कितना होता है? टेन होता है। तो डिजिट कहाँ से कहाँ तक जाएगा? Zero one two three four five six seven eight nine, nine तक जाएगा। कोई भी नंबर लिखना है, अगर आपको डेसिमल सिस्टम में लिखना है, जो हम लोग मैथ में अलजेब्रा में यूज करते हैं, तो उसमें नाइन तक ही डिजिट जाता है। जैसे कि आपको टेन लिखना है तो कैसे लिखते हैं? ये टेन हो गया। आपको पाँच सौ लिखना है तो कैसे लिखते हैं? लेकिन डिजिट क्या यूज कर रहे हैं? देखिए इसी का कोई ना कोई कॉम्बिनेशन यूज कर रहे हैं। ये जो आपका दिए हैं सेट, इसी का कॉम्बिनेशन से आपका नंबर बनेगा। डिजिट क्या है? Zero one two three four five six seven eight nine, इसी के कॉम्बिनेशन से नंबर बनता है। तो ये सिस्टम कौन सा हो गया? ये हो गया आपका डेसिमल नंबर सिस्टम। तो ओवरऑल हम लोग एक क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं? कंक्लूजन ये निकलेगा कि अगर हम लोग बात करें इन जनरल, अगर हम लोग बात करते हैं इन जनरल, तो यहाँ हम लोग लिख लेते हैं इन जनरल, इन जनरल, इन जनरल अगर बेस आपका आर है, बेस क्या है, आर है, तो डिजिट क्या क्या होगा, zero one two dot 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 R minus one. Last digit क्या होगा, कोई भी सिस्टम का जो हाईएस्ट डिजिट होता है, कोई भी सिस्टम दिया हुआ है, इसका सबसे बड़ा डिजिट है ना, हाईएस्ट डिजिट जो होता है वो होता है आर माइनस वन, बिगेस्ट डिजिट, वो वैल्यू कितना होता है, आर माइनस वन, ठीक है। तो इन जनरल अगर कोई भी नंबर सिस्टम आपका है जिसका कि बेस कितना है, आर है, बेस को रेडिक्स भी बोलते हैं, तो अगर रेडिक्स आर है तो वो सिस्टम कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से लेके आर माइनस वन तक उसके डिजिट होंगे। ये पॉइंट क्लियर हो गया, तो इसको आप लोग नोट कर लेंगे और ऐसे हम नोट्स भी डालेंगे, पेज वाइज लिख देते हैं तो नोट्स भी डालेंगे, तो इसको आप लोग वहाँ से देख भी सकते हैं। तो इसको इरेज करते हैं। अब है हम लोग का अगला टॉपिक, हेडिंग लगाएंगे हम लोग। अभी हम लोग क्या पढ़े थे, इंट्रोडक्शन पढ़े। अब हम लोग का अगला हेडिंग है conversion, conversion of, conversion of one number system, one number system to another number system, another number system. एक नंबर सिस्टम से दूसरे नंबर सिस्टम में हम लोग कन्वर्जन कैसे करते हैं, ये टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें पहला आप लोग लिखिएगा, पहला है, फर्स्ट है decimal to, decimal to another number system, another number system. आपको डेसिमल से किसी भी दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करना है, जैसे मान लीजिए डेसिमल से बाइनरी में करना है, या डेसिमल से ऑक्टल में करना है, या डेसिमल से हेक्साडेसिमल में करना है, तो कैसे करते हैं ये जनरल आप सीख जाइए, है ना, जनरल रूल, मतलब कि डेसिमल से किसी भी नंबर सिस्टम में आप बदल सकते हैं नंबर को। तो इसमें लिखेंगे टू कन्वर्ट, इसमें हम लोग लिखेंगे to convert, to convert any decimal number, any decimal number into base, into base R, any base into base r, divide the integer, divide the integer integer part and multiply multiply fraction multiply fractional part with base with base with base r। जैसे कि इसमें आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए दिया हुआ है x one, x two, x three इस तरह से है, और यहाँ पे अगर मान लीजिए आपको दिया हुआ है P one, P two, P three, P four, इस तरह से लिखा हुआ है डेसिमल फॉर्म में, और इसको आपको कन्वर्ट किसमें करना है, आपको कन्वर्ट करना है दूसरे नंबर सिस्टम में जिसका बेस क्या है, आर है, और ये पहले से किसमें दिया हुआ है नंबर, डेसिमल नंबर सिस्टम में दिया हुआ है। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है आपको, तो इसको कन्वर्ट करने के लिए जो आपका ये इंटीजर पार्ट है, इंटीजर पार्ट को आर से डिवाइड करेंगे। आर से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, और ये जो फ्रैक्शन पार्ट है इसको आर से मल्टीप्लाई करेंगे। अब एग्जाम्पल देंगे तो आपको ये चीज़ पूरा क्लियर हो जाएगा। तो एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, एग्जाम्पल हम लोग एक देखते हैं, इसको इरेज कर देते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि मान लीजिए आपको एक दिया हुआ है नंबर 19.125, ये दिया हुआ है डेसिमल फॉर्म में, और इसको कन्वर्ट करना है आपको एक दूसरे नंबर सिस्टम में जिसका कि बेस कितना है, 2 है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्लियर हो जाएगा आप लोगों का डाउट। तो क्या करना है, ये 19 को इस बेस से डिवाइड करना है। बेस से क्या करना है, डिवाइड करना है, और यहाँ पे लिखते जाना है। जैसे हम करके दिखा रहे हैं आप लोगों को, 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, 2 से इसको डिवाइड करेंगे तो 9 बार में ले जाएंगे, ये आपका हो जाएगा। और यहाँ पे रिमाइंडर को लिखते जाएंगे, रिमाइंडर कितना आएगा, पूरा पूरा डिवाइड होएगा तो रिमाइंडर 0, और यहाँ पे रिमाइंडर कितना आएगा, 1 आएगा। तो यहाँ लिखते जाएंगे। फिर 2 से डिवाइड करेंगे। और कोसेंट को नीचे लिखेंगे, यहाँ पे कोसेंट को लिखते हैं, ये आपका क्या हो गया? कोसेंट हो गया, और ये क्या हो गया? रिमाइंडर हो गया। तो ऐसे लिखते जाते हैं। फिर टू से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में ले जाना पड़ेगा? चार बार में। तो कितना रिमाइंडर बचेगा? वन बचेगा। तो यहाँ वन को लिख लेंगे और फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे। तो इस बार क्या होगा? हमारा कोसेंट आएगा टू और हमारा इस बार रिमाइंडर आएगा ज़ीरो। फिर टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा? वन आ जाएगा और हमारा रिमाइंडर कितना आएगा? ज़ीरो आ जाएगा। अब इसको हम लोग को लिखना कैसे है? हमको सजा के इसको लिख लेना है। कैसे हम लोग को लिखना रहता है इसको? नीचे से ऊपर के तरफ़ ऐसे लिखना रहता है। इसको हम लोग को ऐसे लिखना होगा। तो ऐसे लिखेंगे तो ये क्या बन जाएगा? वन, ये वाला वन, उसके बाद क्या आया है? ये वाला ज़ीरो तो ज़ीरो, उसके बाद ये वाला ज़ीरो तो ज़ीरो, उसके बाद ये वाला वन तो वन, फिर उसके बाद ये वाला वन तो ये हो गया वन। तो हमारा जो इंटीजर पार्ट था उसको हम बदल दिए बाइनरी में, है ना? तो यहाँ पे लिख देंगे। अभी हम लोग डेसिमल पार्ट को, फ्रैक्शन पार्ट को नहीं बदले हैं, इसको अभी हम लोग बदलेंगे, है ना? इसको अभी हम लोग नहीं चेंज किए, इसको अभी हम चेंज करके दिखाएँगे। फिर से एक बार आपको बता दें, ये जो इंटीजर पार्ट था इसको क्या किए, जो बेस था उससे डिवाइड किए और यहाँ पे कोसेंट लिखे और यहाँ पे रिमाइंडर को लिखते गए। तो दो से डिवाइड करेंगे तो नौ बार में जाएगा, नाइन बार में, तो आपका अठारह आएगा। रिमाइंडर कितना बचेगा? वन। तो रिमाइंडर को यहाँ लिखते जाते हैं, ये रिमाइंडर लिखते जाते हैं। फिर दो से डिवाइड किए, चार बार में गया, रिमाइंडर कितना बचा? वन। फिर दो से डिवाइड किए, दो से डिवाइड किए, कोसेंट कितना आया? टू आया, रिमाइंडर कितना आया? ज़ीरो। फिर दो से डिवाइड किए तो हमारा कोसेंट आया वन और रिमाइंडर आया ज़ीरो। जब हमारा डिविडेंड से ये हमारा कोसेंट छोटा हो गया तो हम लोग उसको डिवाइड करना छोड़ देंगे, ठीक है। तो यहीं पे इसको हम लोग अब छोड़ देंगे। तो मेरा हो गया। इसको सजा के कैसे लिखते हैं? नीचे से ऊपर की तरफ़ लिखेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ़। तो नीचे सबसे पहले क्या आया है? वन। तो वन को लिखेंगे लेफ्ट मोस्ट साइड में, लेफ्ट से लिखना शुरू करेंगे। उसके बाद से ज़ीरो आया तो वन के बाद आएगा ज़ीरो, उसके बाद से फिर ज़ीरो आया तो ज़ीरो, उसके बाद आया वन वन, तो ये हो गया वन वन। तो ये हमारा कन्वर्ट हो गया, हमारा जो इंटीजर पार्ट था वो कन्वर्ट हो गया किसमें? वो कन्वर्ट हो गया हमारा डेसिमल में। अब हम लोग आते हैं फ्रैक्शन को कन्वर्ट करने के लिए। अब हमको क्या किसको कन्वर्ट करना है? अब हमको कन्वर्ट करना है पॉइंट वाला को, zero point one two five. तो क्या बताए हैं, फ्रैक्शन को कन्वर्ट करने के लिए ये जो बेस है इससे मल्टीप्लाई करेंगे, डिफिनीशन में लिखाए हैं, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? ये आएगा Two hundred fifty, zero point two hundred fifty. तो ये जो ज़ीरो आएगा इसको हम लोग लिखते, ये ये ज़ीरो ये ज़ीरो को हम लोग यहाँ लिख लेंगे। ये हमको क्या मिल गया? ज़ीरो मिल गया। फिर टू हंड्रेड इसको डिवाइड करेंगे, ज़ीरो पॉइंट, इसको फिर किसे डिवाइड करना है? टू से डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, सॉरी हमको क्या करना है? आर से मल्टीप्लाई करना है फ्रैक्शन पार्ट के लिए। तो ये हो जाएगा zero point five double zero. तो इस बार भी यहाँ पे क्या आया? ज़ीरो आया, तो इसको यहाँ भेज देंगे, तो ये हमारा मिल गया ज़ीरो। फिर क्या करेंगे? पॉइंट फाइव ज़ीरो ज़ीरो को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो इस बार क्या मिला? One zero zero. Fraction part मेरा क्या हो गया? फ्रैक्शन पार्ट मेरा ज़ीरो हो गया। तो फ्रैक्शन पार्ट जब ज़ीरो हो जाएगा तो उसके बाद से हम लोग डिवाइड करना छोड़ देंगे, सॉरी मल्टीप्लाई करना हम लोग छोड़ देंगे। जब हमारा फ्रैक्शन पार्ट ज़ीरो ज़ीरो आ गया तो मल्टीप्लाई करना छोड़ देंगे और यहाँ जो आया रहेगा इसको लिख लेंगे। तो ये हो गया वन। पहली बार जब हम मल्टीप्लाई किए फ्रैक्शन पार्ट को टू से तो हमारा इंटीजर के जगह इंटीग्रल पार्ट क्या मिला? ज़ीरो मिला। तो यहाँ पे ज़ीरो को लिख लिए। फिर जब जो नंबर आया था उसको फिर से टू से डिवाइड मल्टीप्लाई किए तो फिर इस बार क्या आया था? मेरा ज़ीरो आया था इंटीग्रल पार्ट की जगह पे, तो फिर इसको ज़ीरो लिख लिए। उसके बाद जो आया था फिर उसको टू से मल्टीप्लाई किए, तो इस बार मेरा इंटीग्रल पार्ट क्या आया? वन आया, और मेरा फ्रैक्शन पार्ट क्या आ गया? ज़ीरो ज़ीरो आ गया। तो यहीं पे अब स्टॉप कर देंगे। जब मेरा फ्रैक्शन पार्ट ज़ीरो हो जाएगा तब हम लोग स्टॉप करेंगे, है ना। यहाँ क्या आया है उससे मतलब नहीं है, हमको फ्रैक्शन में ज़ीरो ज़ीरो आना चाहिए, ज़ीरो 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 मतलब कंप्लीट ज़ीरो हो जाना चाहिए, तब हम लोग स्टॉप कर देंगे। तो मेरा कंप्लीट ज़ीरो मिल गया फ्रैक्शन में, तो स्टॉप कर देंगे। लेकिन इसको लिखते कैसे हैं सजा के? इसको लिखते हैं टॉप टू डाउन, ऊपर से नीचे की तरफ लिख लिखते हैं। तो सबसे ऊपर में क्या आया है? ज़ीरो, उसके बाद क्या आया है? ज़ीरो, उसके बाद क्या आया है? वन। तो ये मेरा फाइनल आंसर क्या आ गया? मेरा फाइनल आंसर आया है zero one zero double one और उसके बाद से डबल ज़ीरो वन। तो इसको आप लोग नोट कर लेंगे। तो यहाँ पे अच्छा से हम सजा के लिख देते हैं हमारा जो आंसर आया है, क्या हमारा आया है? 19.125 दिया हुआ था डेसिमल में और इसको कन्वर्ट करना था हमको बाइनरी में, तो हमारा आंसर आया है one zero zero one one point zero zero one. ये हमारा आया है फाइनल आंसर। तो इसको हम लोग लिख लिए। ध्यान देने वाला बात क्या है, जब हम लोग को इंटीग्रल पार्ट है तो इसको करने के लिए हमको टू बेस से डिवाइड करना है और लिखने समय नीचे से ऊपर के तरफ लिखना है, और जब फ्रैक्शन का काम करेंगे तो इसमें हम लोग बेस से मल्टीप्लाई करेंगे, तब तक मल्टीप्लाई करेंगे जब तक फ्रैक्शन हमारा ज़ीरो नहीं आ जाए, तब तक मल्टीप्लाई करेंगे। और जब फाइनल आंसर लिखेंगे तो जो सबसे ऊपर आया रहेगा उसको हम लोग सबसे लेफ्ट में लिखते हैं और उसके बाद ऊपर से नीचे लिखते जाते हैं, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर हो गया। इसमें क्या कर रहे थे, नीचे से ऊपर लिख रहे थे, लेफ्ट टू राइट नीचे से ऊपर। यहाँ पे क्या करते हैं फ्रैक्शन लिखने के लिए, लेफ्ट टू राइट कैसे लिखते हैं, टॉप टू डाउन, है ना, ऊपर से नीचे लिखते हैं। क्लियर? तो इस तरह से हम लोग कन्वर्ट करते हैं डेसिमल से बाइनरी। हम ये जनरल बता रहे हैं कि हम लोग डेसिमल से कोई भी सिस्टम में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो जनरल बाइनरी में बताए बदल के एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें कि किसी दूसरे सिस्टम में आप लोगों को बदल के बताएंगे। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। इसको इरेज कर देते हैं, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। एक एग्जांपल ले लीजिए, टू सेवन सिक्स टू फाइव ये दिया हुआ है डेसिमल फॉर्म में, इसको कन्वर्ट करना है हमको बाइनरी फॉर्म में। ठीक है, तो इसको हम कन्वर्ट करते हैं, आप लोग इसको अच्छा से समझिए। इसमें भी क्या करेंगे, बोले हैं कि इंटीजर पार्ट को बेस से डिवाइड करेंगे। तो इंटीजर में हमारा ट्वेंटी सेवन, तो इसको बेस से डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा, थर्टीन बार में जाएगा। हमारा क्वेश्चन के यहाँ पे क्या आएगा, थर्टीन आएगा। और यहाँ पे हमारा रिमाइंडर कितना बचेगा, रिमाइंडर हमारा बचेगा वन, रिमाइंडर बचेगा वन। फिर थर्टीन को डिवाइड करेंगे टू से, फिर क्या होगा, सिक्स बार में जाएगा, रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा क्वोशेंट थ्री आएगा, और इस बार रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो। फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो इस बार कितना आएगा, एक बार में जाएगा, हमारा क्वोशेंट कितना आएगा, ए वन आएगा, और रिमाइंडर कितना आएगा, रिमाइंडर आएगा हमारा वन। ठीक है, अब इसको कैसे लिखते हैं बताएं आप लोगों को, नीचे से ऊपर लिखने समय लिखेंगे तो ये क्या आ गया, ये आ गया वन वन जीरो वन वन। पहले ये वाला वन लेफ्ट मोस्ट में आएगा, फिर ये वाला वन ये हुआ, फिर जीरो यहाँ आया, तब ये वन और ये वन, है ना, इस तरह से लिखते हैं। तो हमारा बन गया ये फ्रैक्शन को तो हम बदल लिए, सॉरी इंटीजरल पार्ट को तो बदल लिए। अब आते हैं हम लोग फ्रैक्शन को बदलने के लिए, इसको अब हम बदलेंगे। तो इसको कैसे बताएं बदलने के लिए, इसको बदलेंगे zero point six two five लिख देंगे और ये जो बेस है इससे मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा, ये आ जाएगा वन पॉइंट टू फाइव जीरो। तो ये वाला जो है इसको कहाँ लिख लेंगे, यहाँ लिख लेंगे। ये आ गया मेरा वन, है ना, ये वन आ गया। अब बच जाएगा हमारा क्या, बच जाएगा फ्रैक्शन पार्ट को सिर्फ हम लोग को मल्टीप्लाई करना रहता है। तो फ्रैक्शन पार्ट कितना बच जाएगा, दो सौ पचास। फिर इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट फाइव डबल जीरो। तो इस बार यहाँ पे क्या आया है, इंटीजर के जहाँ पे जीरो आया है तो यहाँ जीरो लिख लेंगे। फिर क्या करेंगे, फ्रैक्शन पार्ट को फिर से मल्टीप्लाई करेंगे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे फिर तो कितना आ जाएगा, 1। अभी मेरा फ्रैक्शन क्या हो गया, 0 हो गया, तब यहीं पे स्टॉप कर देंगे और यहाँ पे जो आया है यहाँ लिख लेंगे, 1 हो गया। लेकिन इसको लिखने समय कैसे लिखेंगे, इस बार top to bottom, fraction part के लिए क्या करते हैं, टॉप टॉप टू बॉटम। तो सबसे लेफ्ट में क्या लिखेंगे, ये वाला 1, ये वाला 1 सबसे लेफ्ट में जाएगा यहाँ, है ना। उसके बाद क्या आएगा, 0, उसके बाद ये वाला 1 नीचे वाला, ठीक है। तो फाइनली मेरा ये मिल गया। तो फाइनल आंसर मेरा क्या आया, फाइनल आंसर मेरा आया 27.625 डेसिमल में है, इसको कन्वर्ट किए हम बाइनरी में, तो कितना बन जाएगा ये हमारा, ये बन जाएगा one one zero double one point one zero one, ये बन गया हमारा बाइनरी में। तो उम्मीद है कि आप लोगों को बाइनरी से डेसिमल से बाइनरी पूरा क्लियर हो गया होगा, कैसे बदलते हैं। फ्रैक्शन को बदलना थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसको पूरा हम अच्छे से समझा दिया आप लोगों को कि हमको क्या करना है, जो भी बेस दिया रहेगा उससे मल्टीप्लाई करना है और यहाँ पे डेसिमल दशमलव के जो लेफ्ट साइड में है उसको नोट करते जाना है। तो दशमलव के लेफ्ट साइड में यहाँ 1 आया तो 1 को नोट कर लिए, यहाँ दशमलव के लेफ्ट साइड में क्या आया, 0 आया तो उसको नोट कर लिए। और उसके बाद तब तक ये काम करेंगे जब तक दशमलव के राइट साइड में ये फ्रैक्शन पार्ट कंप्लीट जीरो नहीं हो जाए, तब तक ये काम करेंगे। देखो देखिए यहाँ पे कंप्लीट जीरो नहीं हुआ, इसलिए एक स्टेप और ले गए, यहाँ पे मेरा कंप्लीट जीरो हो गया तो यहाँ पे स्टॉप कर देंगे। और लिखने समय कैसे लिखते हैं, सबसे लेफ्ट में टॉप वाला जाता है, जो सबसे पहला ये डिजिट आया रहता है ये लेफ्ट में जाता है, तो ये 1 यहाँ आ गया, फिर 0, फिर 1, ऐसे लिखते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये बहुत अच्छा से क्लियर हो गया होगा। ओके, चलिए अब हम, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं डेसिमल से किसी भी दूसरे बेस में कन्वर्ट करना। ये पहला था, डेसिमल से बाइनरी में हम लोग कन्वर्ट करना सीखे। अगला हम लोग एक और एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें कि हम लोग डेसिमल से ऑक्टल सिस्टम में कन्वर्ट करना सीखेंगे। पेज इसलिए लिख देते हैं कि इसको जब हम डालेंगे साइट पे तो आप लोगों को पेज वाइज नोट्स बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो इसको इरेज कर देते हैं अब। अगला एग्जाम्पल हम लोग लिखेंगे, अगला एग्जाम्पल हम लोग लिखेंगे, इसमें है 27 दिया हुआ है आपको, किस फॉर्म में, डेसिमल फॉर्म में। इसको किसमें कन्वर्ट करना है आपको, ऑक्टल फॉर्म में, octal number system में कन्वर्ट करना है। ओके, ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। तो इसमें भी सेम वही रूल अप्लाई होगा। 27 को क्या करेंगे हम लोग, 8 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि ये यहाँ बेस इस बार क्या है, 8 है, तो 8 से डिवाइड करेंगे, तो 8 से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा, 3 बार में जाएगा।
तो यहाँ पे क्या बचेगा, कोफेंट कितना बचेगा, यहाँ पे रिमाइंडर कितना आएगा, थ्री आएगा। कोफेंट मेरा आया थ्री और रिमाइंडर भी आया थ्री। अब ये जो है थ्री इससे छोटा हो गया तो हम लोग अभी यहाँ पे स्टॉप कर देंगे। जब हमारा ये डिविडेंड है ये छोटा हो गया है तो इसको हम लोग स्टॉप कर देंगे, ठीक है। कोफेंट मेरा आ गया तीन, तो यहीं पे स्टॉप कर देंगे। अब इसको हम लोग लिख लेंगे, बताए हैं कैसे लिखते हैं हम लोग। लिखने समय हम लोग क्या करते हैं, लिखने समय हम लोग लिखते हैं नीचे से ऊपर, तो ये क्या आ जाएगा थ्री थ्री। इसमें तो कोई डेसिमल पार्ट है नहीं, तो यही हो जाएगा आंसर। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे फाइनल आंसर क्या आ गया, ट्वेंटी सेवन डेसिमल में है, तो इसको जब हम बदलेंगे ऑक्टल में तो ये आ जाएगा थ्री थ्री, ठीक है, क्लियर हो गया। ये किसमें बदले हम लोग, फिर बता दे रहे हैं हम लोग क्या किए, इससे इसको डिवाइड किए तो हम लोग तीन बार में ले गए, तो यहाँ कोफेंट लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, कोसेंट लिखेंगे। कितना बार ले गए, तीन बार, तो तीन बार में ले गए तो ट्वेंटी सेवन हुआ, रिमाइंडर कितना बच गया, रिमाइंडर को यहाँ लिखते हैं। अब ये कोसेंट इससे छोटा हो गया डिविडेंड से, तो इसको यहीं पे स्टॉप कर देंगे। लिखने समय कैसे लिखते हैं, बॉटम टू टॉप लिखते हैं, मतलब कि ये वाला सबसे लेफ्ट में आएगा, ये थ्री है, है ना, ये कौन सा थ्री है, ये वाला थ्री है, है ना, कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो आपका थ्री आया है ये ये वाला थ्री है, और ये जो थ्री आया है ये कौन वाला थ्री है, ये ये वाला थ्री है। लेफ्ट से लिखना शुरू करेंगे, लेफ्ट में कौन सा आएगा, सबसे बॉटम वाला, ये वाला, है ना, और ऐसे लिखेंगे तो थर्टी थ्री आ गया, ठीक है ना। ये किसमें, ऑक्टल सिस्टम में। क्लियर हो गया, उम्मीद है कि आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। अब एक एग्जाम्पल और लेते हैं किसी दूसरे सिस्टम में। एग्जाम्पल इसमें हम लोगों को किसमें बदलना है, डेसिमल में दिया हुआ है और इसको हम लोग को बदल लेना है, पिछला प्रॉब्लम ही ले लेते हैं, और इसको हमको बदल लेना है किसमें, हेक्साडेसिमल में। इस बार हमको कन्वर्ट करना है, ऑक्टल में किए, बाइनरी में किए, इस बार हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है, जिसका कि बेस कितना है, सोलह है, सिक्सटीन बेस है। तो इसमें भी वही काम करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे, बहुत ही ईजी है, अभी आप लोग पढ़ लिए हैं, ट्वेंटी सेवन लिखेंगे, इसको किससे डिवाइड करेंगे, सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, क्योंकि मेरा बेस क्या है, सिक्सटीन है, तो डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा, ये जाएगा एक बार में, है ना, और रिमाइंडर यहाँ पे कितना आएगा, एक बार में जाएगा तो क्या होगा, सोलह होगा तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा? इसमें से घटाइएगा तो ये हो जाएगा एक, और इसमें से घटाइएगा तो हो जाएगा एक। हेक्साडेसिमल में आप लोगों को बताए हैं कि टेन को बोलते हैं ए, इलेवन को क्या बोलते हैं बी, ट्वेल्व को क्या बोलते हैं सी, थर्टीन को क्या बोलते हैं डी, फोर्टीन को क्या बोलते हैं ई, और फिफ्टीन को क्या बोलते हैं एफ। तो हेक्साडेसिमल में हम लोग को लिखना है तो यहाँ पे हमारा क्या आएगा? रिमाइंडर आएगा इलेवन। जब डिवाइड करेंगे तो कोफेंट आएगा वन और रिमाइंडर आएगा इलेवन। लिखेंगे कैसे? बॉटम टू टॉप। तो सबसे पहले क्या आया है? वन आया है, तो यहाँ लिख देंगे वन, और उसके बाद क्या आया है? इलेवन आया है। लेकिन हेक्साडेसिमल में इलेवन को क्या बोलते हैं? बी बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? बी। मतलब इसको कन्वर्ट किए तो मेरा क्या आया? वन बी, वन बी आ गया। अब बच गया ये फ्रैक्शन पार्ट, इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे बताएं आप लोगों को। क्या करेंगे यहाँ पे? Zero point six two five को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? बेस से। तो कितना आएगा? ये मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? ये मल्टीप्लाई हम लोग करेंगे तो मल्टीप्लाई करके देखिए, जीरो फिर जीरो जीरो पॉइंट, ये इतना आएगा। इसको मल्टीप्लाई करोगे तो इतना आएगा। तो देखिए फ्रैक्शन में क्या आ गया? जीरो आ गया। बताए हैं कि दशमलव के लेफ्ट हैंड साइड में जो रहेगा इसको यहाँ लिख लेंगे, तो ये लिख लिए टेन। लेकिन टेन को किस में लिखना है? हेक्साडेसिमल में लिखना है ना, तो हेक्साडेसिमल में इसको क्या बोलेंगे? ए बोलेंगे, है ना। और यहाँ पे अब जीरो जीरो आ गया तो इसको अब दोबारा मल्टीप्लाई करने का जरूरत नहीं है। तो मेरा फाइनल क्या आ गया? ए आ गया। तो इसको हम लोग लिख लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे ए। तो बदलने पे क्या आया मेरा फाइनल आंसर आ गया twenty seven point six two five को अगर हम लोग बदलेंगे हेक्साडेसिमल में तो वो आएगा वन बी पॉइंट ए। ये आया हमारा हेक्साडेसिमल सिस्टम में। उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। जो भी यहाँ पे इंटीजर पार्ट रहता है उसको डिवाइड करते हैं बेस से, और यहाँ पे कोसेंट लिखते हैं और यहाँ पे रिमाइंडर लिखते हैं। और जो भी फ्रैक्शन पार्ट होता है उसको बेस से मल्टीप्लाई करते हैं, तब तक मल्टीप्लाई करते रहते हैं जब तक कि हमारा फ्रैक्शन में जीरो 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 नहीं आ जाए। ठीक है, जीरो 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 आ गया तो वहीं पे स्टॉप कर देंगे। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो ये हम लोग का था conversion from decimal system to other number system. उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट हेडिंग हम लोग देते हैं। अगला हमारा हेडिंग है।
अदर सिस्टम, पहला हम लोग क्या सीखे, पहला सीखे तो इसको सेकंड लिख लीजिए, other base to decimal system. अभी हम लोग सीखे इसके पहले कि किसी भी डेसिमल नंबर को आर बेस में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब ये है उसका उल्टा, मतलब कि हम लोग दूसरे बेस से डेसिमल में आना चाहते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ पहले लिख लेंगे statement, to convert, to convert any other base, any other base into, into decimal, into decimal, क्या करेंगे, multiply, multiply each, each digit, each digit with, with positional, positional weightage, weightage, then add. इसको एक्सप्लेन करते हैं स्टेटमेंट को, पूरा क्लियर हो जाएगा। जैसे आपको मान लीजिए दिया हुआ है यहाँ पे ये x two, x one, x zero point, ये आपका आर है और ये इसको ले जाना है डेसिमल में। कोई भी बेस है, ये आर एनी बेस है और इसको आपको ले जाना है डेसिमल में। तो करना क्या है, आप लोग को इसके पोजिशनल वैल्यू से आर का पावर जीरो और ये, ये नंबर को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। या उसके बाद क्या करेंगे, जैसे कि इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इससे, इसको स्मॉल में लिख लीजिए तो ज़्यादा क्लियर होगा, है ना। लिख देते हैं हम स्मॉल में, है ना, x two x one x zero point x minus one x minus two. तो यहाँ पे क्या करेंगे, आर का पावर जीरो, क्योंकि इसको हम लोग जीरो बोलते हैं, इसको वन बोलते हैं पोजिशनल वैल्यू, इसको टू बोलते हैं, और इधर वाले को पोजिशनल वैल्यू दशमलव के बाद रहेगा minus one, minus two, minus three, ऐसे बढ़ते जाएगा। तो आर का पावर जीरो में किसको मल्टीप्लाई करेंगे, आर का पावर जीरो में हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे।
एक्स नॉट को। फिर क्या करेंगे? प्लस प्लस करते जाएंगे। आर का पावर वन में किसको मल्टीप्लाई करेंगे? एक्स वन को। और फिर क्या करेंगे? आर का पावर टू, इसमें किसको मल्टीप्लाई करेंगे? एक्स टू को। ठीक है, इतना कर लेंगे। और दशमलव के इधर जब आएंगे तो आर का पावर माइनस वन में किसको मल्टीप्लाई करेंगे? एक्स माइनस वन को। और आर का पावर माइनस टू, इसमें किसको मल्टीप्लाई करेंगे? एक्स का पावर माइनस टू को। पावर नहीं, एक्स माइनस टू है ना, नंबर है ये, डिजिट आपको दिया रहेगा। एग्जाम्पल अभी देंगे, पूरा क्लियर होएगा। इस तरह से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा डेसिमल, डेसिमल में। कोई भी बेस का रहेगा ये डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल आप लोग को देते हैं तो पूरा क्लियर होगा। एक एग्जाम्पल अभी आप लोग को दे रहे हैं तो पूरा ये चीज क्लियर हो जाएगा। पेज नंबर सेवन, इसको इरेज कर देते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि आपको दिया हुआ है, एक बाइनरी नंबर दिया हुआ है और इसको कन्वर्ट किस में करना है? इसको आपको कन्वर्ट करना है डेसिमल में, है ना। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? इसको आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो अभी आपको क्या बताए कि जो भी नंबर आपको दिया हुआ है उसका पोजीशन, ये कौन सा पोजीशन हुआ? ये जीरो पोजीशन हुआ। ये कौन सा पोजीशन हुआ? ये वन पोजीशन हुआ। ये कौन सा पोजीशन हुआ? ये टू पोजीशन, ये थ्री पोजीशन, ये फोर पोजीशन। ये कौन सा पोजीशन हुआ? माइनस वन पोजीशन। ये कौन सा पोजीशन हुआ? माइनस टू पोजीशन। जब हम लोग दशमलव के बाद राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो वैल्यू बढ़ते जाएगा, और दशमलव के बाद, दशमलव के पहले राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो वैल्यू बढ़ते जाएगा, वन टू थ्री पोजीशन हो जाएगा। और अगर दशमलव के राइट साइड में हम जाएंगे तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो वैल्यू बढ़ेगा माइनस साइन के साथ। जैसे तो इसको कैसे लिखेंगे? तो इसको लिखेंगे, इसका बेस कितना है? आर का वैल्यू यहाँ पे क्या है? आर का वैल्यू है टू। आर का वैल्यू कितना है? टू। यहाँ आर का वैल्यू दिख रहा है टू है। तो इसको लिखेंगे टू का पावर जीरो। टू का पावर क्या लिखेंगे? जीरो, क्योंकि इसका पोजीशन कौन सा है? इसका पोजीशन है जीरो, तो जीरो। और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? यहाँ पे जो डिजिट आपको दिया रहेगा इससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। प्लस अगला पे आइए, अगला पे आएंगे तो अगला में क्या है? अगला में है आपको यहाँ पे ये वन है और इसका पोजीशन क्या है? वन है, तो टू का पावर कितना हो जाएगा? वन, और यहाँ मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? वन से। फिर नेक्स्ट पे आइए, नेक्स्ट पे हम लोग आते हैं। अब ये वाला देखिए, ये वाला वन है, इसका पोजीशन कितना है? टू है, तो आर का आर कितना है? टू, तो टू का पावर टू और मल्टीप्लाई किससे करना है? वन से, यहाँ दिया हुआ है वन। अब अगला आइए, यहाँ पे पोजीशन इसका कितना है? थ्री है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे?
2 का पावर थ्री, लेकिन मल्टीप्लाई किससे करेंगे? ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे कि यहाँ, क्योंकि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है ज़ीरो, तो ज़ीरो से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ लिख लेंगे टू का पावर थ्री और मल्टीप्लाई हो जाएगा ज़ीरो से, ठीक है। और नेक्स्ट क्या है? प्लस, इसमें और एक प्लस क्या करना है, इसका क्या है, पोजीशन चार है, तो टू का पावर फोर और इस पूरा को किससे मल्टीप्लाई करना है, इस डिजिट से, जो डिजिट वहां पे दिया रहेगा वन से। तो ये हमारा काम हो गया दशमलव के लेफ्ट हैंड साइड का। अब आते हैं हम लोग दशमलव के राइट हैंड साइड में। तो दशमलव के राइट हैंड साइड में इसका पोजीशन क्या है, माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा, टू का पावर माइनस वन। यहाँ डिजिट क्या है, डिजिट दिया हुआ है वन, तो इस नंबर को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस फिर क्या हो जाएगा, टू का पावर माइनस टू, ये माइनस टू, और इसमें डिजिट यहाँ क्या दिया हुआ है, वन दिया हुआ है, तो इसको वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फाइनली मेरा क्या आ जाएगा, अब हम लोग ऐड करके देख लेते हैं। दशमलव के इधर वाला को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव प्लस ये आ जाएगा वन डिवाइडेड बाई फोर, मतलब जीरो पॉइंट टू फाइव। ये आ गया हमारा दशमलव के पहले। और दशमलव के अगर इस साइड में देखेंगे तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा हमारा सिक्सटीन प्लस ये कितना आएगा, ये आ जाएगा जीरो, टू का पावर थ्री इंटू जीरो, तो ये जीरो आ जाएगा। और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर, तो ये हो गया फोर। और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू, तो ये हो गया टू। और उसके बाद से ये कितना आ जाएगा, टू का पावर जीरो मतलब वन, तो ये आ जाएगा वन। अब सबको ऐड कर लो, ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, और ये पॉइंट में कितना आ जाएगा सेवन फाइव, ये कितना आ जाएगा सेवन फाइव। तो फाइनल आंसर क्या आ गया मेरा, फाइनल आंसर मेरा आ गया, इसको हम लोग नोट कर लेंगे। फाइनल आंसर क्या आया, हमको बदलना था one zero one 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 point one one, ये दिया हुआ था बाइनरी में, इसको हम कन्वर्ट किए डेसिमल में, तो ये आ गया twenty three point seven five, ये आ गया मेरा फाइनल आंसर। उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। मैं फिर एक बार बता देता हूँ, ये जो डिजिट दिया रहेगा इस डिजिट में मल्टीप्लाई करना है, किससे, इस बेस का पावर से। अब बेस का पावर कहाँ से शुरू होता है, यहाँ जीरो, बेस का पावर कहाँ से शुरू होता है, यहाँ पावर होता है यहाँ पे।
फिर एक बार बता देते हैं आप लोगों को, हम लोग क्या करना है, इस डिजिट को मल्टीप्लाई करना है ये जो बेस दिया है उसके पावर से। तो ये डिजिट है वन, तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू का पावर, क्या पावर रहेगा, इसको जीरो पावर बोलते हैं, इसको वन पावर बोलते हैं, इसको टू बोलते हैं, इसको थ्री बोलते हैं, इसको फोर बोलते हैं, फाइव सिक्स, पावर बढ़ते जाएगा। और जब इधर आएंगे तो पावर का क्या होगा, दशमलव के राइट साइड में माइनस में पावर होता है, माइनस वन माइनस टू ऐसे बढ़ते जाएगा। तो इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इस वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू के पावर जीरो से। और वही अगर हमको अगला वन को मल्टीप्लाई करना होगा तो किससे करेंगे, ये वन को मल्टीप्लाई करना होगा तो किससे करेंगे, टू का पावर वन से, क्योंकि इसका पोजीशन क्या है, वन पे है। जैसे ये जीरो है, इसको अगर मल्टीप्लाई करना है, अगर हमको इस जीरो को मल्टीप्लाई करना है तो कैसे करेंगे, तो जीरो को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो इंटू टू का पावर, टू का पावर क्या, जीरो किस कहाँ पे है, थ्री पोजीशन पे है, तो थ्री, टू का पावर थ्री, सबको ऐड कर लेते हैं जो कि अभी ऊपर आप लोगों को बताए हैं। और अगर हम लोग दशमलव के राइट हैंड साइड में जाएंगे तो ये क्या है, वन है, तो इसको बदलना है तो क्या लिखेंगे, वन, और टू का पावर क्या लिखेंगे, माइनस वन, क्योंकि इसका पोजीशन क्या है, माइनस वन, अगला का पोजीशन माइनस टू, उसका अगला रहेगा तो माइनस थ्री, ऐसे करते हैं। तो फाइनली इस तरह से हम लोग बदलते हैं। ये थोड़ा सा कठिन था, उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट प्रॉब्लम पे, जिसमें कि ये अभी क्या हम बताए, बाइनरी से डेसिमल में बदलने आप लोगों को बताए, ठीक है, बाइनरी से डेसिमल में आप लोगों को बदलने हम बताए। इसको नोट कर लीजिएगा। तो उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। अगला एग्जाम्पल लेते हैं। अगला एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, इसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बदलेंगे ऑक्टल सिस्टम से बाइनरी में। 27.4 दिया हुआ है ऑक्टल सिस्टम में, इसको कन्वर्ट करना है आपको बाइनरी डेसिमल सिस्टम में। सॉरी, हम लोग पढ़ रहे हैं कि किसी भी सिस्टम से डेसिमल में कैसे बदलते हैं, ये हम लोग पढ़ रहे हैं। तो बाइनरी से डेसिमल आप लोगों को बता दिए। अगला है उसका शॉर्टकट भी बताएंगे, क्योंकि बाइनरी से डेसिमल बहुत ज़्यादा काम पड़ता है, तो उसका शॉर्टकट भी बताएंगे, घबराने का आप लोगों को कोई बात नहीं है। शॉर्टकट से भी हम लोग बनाएंगे तो जल्दी बन जाएगा। डेसिमल बाइनरी वाला शॉर्टकट बताएंगे, सारे का शॉर्टकट बताएंगे, पहले जनरल मेथड आप लोग सीख लीजिए। तो 27.4 ऑक्टल में दिया हुआ है, इसको आपको डेसिमल में बदलना है। तो अभी आप लोग बताएं क्या करना है बदलने के लिए, बहुत ही आसान है। सेवन लिख देंगे, इसको मल्टीप्लाई करना है बेस के पावर से। तो बेस का पावर यहाँ क्या होता है, पावर यहाँ जीरो पावर होता है, फिर वन होता है, फिर टू होता है, ऐसे पावर बढ़ता है। यहाँ पावर माइनस वन, यहाँ power minus one, minus two, ऐसे बढ़ते जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिख लेंगे, पावर लिख लेंगे, है ना। पावर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट का पावर हो जाएगा, एट का पावर हो जाएगा जीरो, क्योंकि हम सेवन का कर रहे हैं, यहाँ पे जीरो होगा पावर। अगला लिखेंगे प्लस, फिर क्या लिख लेंगे, ये थ्री है तो थ्री को एज इट इज लिख लेंगे, और उसके बाद एट का पावर, एट का पावर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, है ना, एट का पावर हो जाएगा वन। अब दशमलव के राइट साइड में आते हैं तो ये हो जाएगा फोर, फोर को एज इट इज लिख लिए, ये वाला फोर एज इट इज लिख लिए, और उसमें एट का पावर, एट का पावर क्या होता है यहाँ पे, माइनस वन। दशमलव के इधर जाते हैं तो power minus one, minus two, minus three ऐसे भागता है, और दशमलव के इधर जाते हैं तो पावर वन, पहले जीरो, फिर वन, टू, थ्री, फोर ऐसे पावर बढ़ते जाता है आर का। तो वही चीज हम लिख रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा एट का पावर हो जाएगा माइनस वन। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेना है बस, मैथ तो हम लोग पढ़े हैं, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा वन, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा one into seven, one into seven कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। एट का पावर जीरो मतलब वन, और उसमें सात से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और दशमलव के इधर इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर डिवाइडेड बाई एट, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पॉइंट पॉइंट, यहाँ आ जाएगा जीरो फाइव, ठीक है, ये आ जाएगा पॉइंट जीरो फाइव। तो इसको हम लोग लिख लेंगे, पॉइंट को तो हम लोग को लिखना नहीं है, खाली फाइव को लिखना है। तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, ये लिख लेंगे फाइव, ठीक है। पॉइंट को हम लोग को लिखना है, पॉइंट तो ऑलरेडी दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा फाइव। तो फाइनली हमारा क्या आ गया, फाइनली हम लोग का आ गया थर्टी सेवन पॉइंट फोर को हम लोग बदले ऑक्टल से डेसिमल में, तो हमारा आ गया thirty one point five, thirty one point five हमारा आ गया बदलने के बाद। तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हम लोग किसी भी सिस्टम से कैसे डेसिमल में इजीली बदल लेंगे, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें कि आप लोगों को पेज नंबर टेन, इसमें हम लोग को क्या करना है, इसमें दिया हुआ है आपका हेक्सा डेसिमल में दिया हुआ है और इसको कह रहा है बदलिए डेसिमल में, इसको डेसिमल में बदलने बोल रहा है। बहुत ही इजी है, फिर वही काम करेंगे। ये क्या है, ए, तो ए को एज इट इज लिख लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, इसमें हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन का पावर जीरो से, ठीक है। फिर क्या करेंगे, ये वन है तो वन को एज इट इज लिख देंगे और उसमें क्या करेंगे, सिक्सटीन का पावर वन से मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद यहाँ दशमलव है तो दशमलव लिख लेंगे फोर एज इट इज और यहाँ पे लिखेंगे सिक्सटीन का पावर माइनस वन, ठीक है। अब ध्यान देने वाला बात क्या है कि ये ए लिखा हुआ है, लेकिन हम लोग का डेसिमल सिस्टम में ए को क्या बोलते हैं, टेन बोलते हैं। ए को क्या बोलते हैं, टेन बोलते हैं। तो हमको बदलना है हेक्साडेसिमल से डेसिमल में। तो यहाँ ए को हम क्या लिखेंगे, ए को ए नहीं लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक जगह पे टेन लिखेंगे, क्योंकि हमको फाइनली बदलना किसमें है, हेक्साडेसिमल में बदलना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे, टेन लिख लेंगे। क्लियर। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे टेन। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये सोलह का पावर जीरो तो वन हो जाएगा, और इंटू टेन तो ये टेन हो जाएगा, और ये हो जाएगा सिक्सटीन। और इधर कितना आ जाएगा, इधर आ जाएगा आपका फोर डिवाइडेड बाई सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा दशमलव बढ़ाइएगा एक जीरो बत्तीस आठ, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे ट्वेंटी फाइव। तो फाइनल आंसर क्या आ गया, फाइनल आंसर हमारा आ गया twenty six point two five. मतलब कि अगर हम लोग बदलेंगे A one A point four hexadecimal से डेसिमल में, तो ये आएगा twenty six point two five किसमें, डेसिमल सिस्टम में, डेसिमल सिस्टम में इतना आएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा। हम लोग किसी भी सिस्टम से डेसिमल में बड़े आराम से बदल सकते हैं, तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। एक और आप लोगों को बदल के दिखा देते हैं, last page number eleven, page number eleven, इसमें दिया हुआ है आपका one example one one C point zero, ये दिया हुआ है। एक सिस्टम है जिसका रेडिक्स कितना है, थर्टीन है, इसको बदलने बोल रहा है टेन में। ठीक है, तो कह रहा है कि इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि यहाँ पे मिनिमम बेस हम क्या लेंगे, ये दिया हुआ है आपको वन नाइन फोर है ना, वन नाइन फोर। तो कह रहा है कि यहाँ मिनिमम बेस हम क्या लेंगे, कह रहा है कि इस क्वेश्चन में मिनिमम बेस हमको क्या लेना पड़ेगा। तो जो भी आप बेस लेंगे, जो भी आप लोग बेस लेंगे, अगर ए है तो बेस टेन, बी है तो इलेवन, सी है तो ट्वेल्व।
है ना, और डी है तो थर्टीन। आप लोगों को पता है कोई भी नंबर सिस्टम होता है, आर का जो वैल्यू होता है, आर का वैल्यू से उसका डिजिट कितना कम होता है, एक कम होता है, एक कम होता है। मतलब ये अगर सी है तो कम से कम आपको बेस कितना लेना पड़ेगा, अगर यहाँ पे सी है तो बेस एक बढ़ा के रहता है, बेस क्या रहता है, डिजिट से एक ज्यादा रहता है, तो आपको कितना लेना पड़ेगा बेस। देखिए सी के लिए बारह है, लेकिन आपको एक बढ़ा के लेना पड़ेगा बेस, तो यहाँ पे क्या बेस लेना पड़ेगा, थर्टीन लेना पड़ेगा। और यहाँ पे क्या बेस लेना पड़ेगा, यहाँ पे नाइन है तो इससे ज्यादा क्या आता है डेसिमल, तो यहाँ बेस क्या होगा, टेन होगा, तो यहाँ पे थर्टीन एंड टेन हो जाएगा मिनिमम बेस इसका। क्लियर? तो बेस भी आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से हम लोग का डिफाइंड है, जो डिजिट है उससे एक ज्यादा होता है हमारा बेस, कोई भी नंबर सिस्टम का बेस एक ज्यादा होता है। अब ये हो गया हमारा पेज नंबर इलेवन। अब हम लोग अगला देखते हैं, पेज नंबर ट्वेल्व में हम लोग देखते हैं, हम लोग को कन्वर्ट करना है थर्ड। हम लोग दो पढ़ लिए, एक पढ़े डेसिमल से एनी नंबर सिस्टम, दूसरा क्या पढ़े एनी नंबर सिस्टम से डेसिमल। अब तीसरा हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ये है आपका ऑक्टल से binary, octal to binary, octal से बाइनरी में कैसे बदलेंगे ये हम लोग देखने जा रहे हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है। ऑक्टल का बेस होता है एट, अगर हम लोग एट को कन्वर्ट करेंगे तो हम लोग टू का पावर क्या लिख सकते हैं, थ्री। टू का पावर कितना लिख सकते हैं, थ्री। ये जो थ्री है ये आप लोगों को बीट बता रहा है, इससे हम लोग बीट को पता कर सकते हैं। जैसे कि अगर जीरो को लिखना है तो कैसे लिखेंगे, जीरो को लिखेंगे अगर बाइनरी में तो लिखेंगे जीरो जीरो जीरो, तीन बीट में हम लोग लिख रहे हैं, ठीक है ना। वन को लिखना है अगर आपको तो कैसे लिखेंगे, जीरो जीरो वन। टू को लिखना है तो कैसे लिखेंगे, टू को लिखेंगे हम लोग जीरो वन जीरो। थ्री को लिखना है तो कैसे लिखेंगे, जीरो वन वन। इस तरह से अगर हम लोग लिखते जाएंगे, फोर को लिखेंगे तो फोर को लिखेंगे वन जीरो जीरो। फाइव को कैसे लिखेंगे, फाइव को लिखेंगे वन जीरो वन। सिक्स को कैसे लिखेंगे, वन वन जीरो। और सेवन को कैसे लिखेंगे, लास्ट सेवन को हम लोग लिखेंगे वन वन वन। ये हो गया सेवन। ये है हमारा नंबर दिया हुआ ऑक्टल सिस्टम में, और इसको हम किस में लिख दिए, ये लिख दिए हम लोग बाइनरी सिस्टम में, ठीक है। ये हम लोग लिख दिए बाइनरी सिस्टम में। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, आप लोगों को नंबर दिया हुआ है, एग्जाम्पल एक लेते हैं तो पूरा क्लियर हो जाएगा। एक नंबर आप लोगों को दिया हुआ है, इसको कन्वर्ट करना है। क्या दिया हुआ है, One seven sorry seven three four point six three, ये आपका ऑक्टल में दिया हुआ है। इसको बोल रहा है कि आप बदलो बाइनरी में कि कितना आएगा। तो जब ऑक्टल से बाइनरी में बदलना हो तो बहुत ही इजी है, वेरी इजी। करना क्या है कि ईच नंबर को थ्री बिट में लिख दीजिए। ईच नंबर को कितना बिट में लिख दीजिए, थ्री बिट में एक्सपेंड करके लिख दीजिए। तो इसको जब लिखिएगा थ्री बिट में तो कितना आएगा, हम लिखते हैं, देखिए आप लोग ध्यान से, थ्री को लिखेंगे थ्री बिट में, अभी बताए हैं थ्री को थ्री बिट में कितना लिखते हैं, जीरो वन वन, तो इसको लिख देंगे जीरो वन वन। उसके बाद सिक्स को लिखेंगे, सिक्स को भी बताए हैं लिखने, कितना लिखेंगे, one one zero, one one zero. उसके बाद फोर को, फोर को लिखेंगे तो कितना होगा, वन जीरो जीरो। उसके बाद थ्री को, थ्री को लिखेंगे तो कितना होगा, जीरो वन वन। उसके बाद सेवन को, सेवन को लिखेंगे तो कितना होगा, सेवन को लिखेंगे तो वन वन वन। अब सबको सजा के लिख देंगे, सबको सजा के लिख देंगे, ये तब ये तब ये तब ये तब ये। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं लेफ्ट से राइट, तो हो जाएगा वन वन वन। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा zero one one zero one one. उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा वन जीरो जीरो, तो यहाँ लिख दिए वन जीरो जीरो। उसके बाद क्या लिख देंगे, one one zero one one zero, और उसके बाद क्या लिख देंगे, जीरो वन वन। तो ये हो गया जीरो वन वन। ये बदल गया आपका बाइनरी में। ये जो नंबर था ये किसमें बदल गया, ऑक्टल सिस्टम से बाइनरी में बदल गया। यही हो गया आपका आंसर, फाइनल आंसर। ठीक है, उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। ईच नंबर को आपको बदल देना है ऑक्टल में इस तरह से। ठीक है, समझ में आ गया। अब लिखते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज नंबर थर्टीन। इसमें क्या हम लोग का fourth, binary to binary to octal, binary से ऑक्टल सिस्टम में कैसे बदलेंगे। ठीक है, तो बाइनरी से ऑक्टल सिस्टम में हम लोग कैसे बदलेंगे, इसमें भी वही कंसेप्ट अप्लाई पर अप्लाई करेंगे जैसे दिया हुआ है। इसमें भी क्या करेंगे, ग्रुप ऑफ थ्री बीट, एक साथ तीन बीट को लेंगे, इससे बना देंगे वन ऑक्टल डिजिट। ऐसे क्या बना देंगे, एक ठो ऑक्टल डिजिट बना देंगे। जैसे एग्जाम्पल में पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। क्वेश्चन में दिया हुआ है वन जीरो वन और वन zero one point one one zero one. इसको दिया हुआ है बाइनरी में, इसको बोल रहा है कि आप बदलिए ऑक्टल में। तो इसमें बहुत इजी है, बताए अभी क्या करना है, ग्रुपिंग कर देना है। ग्रुपिंग कितना कितना बीट का करना है, तीन तीन बीट का। तो दशमलव के इधर जाएँगे, राइट से लेफ्ट चलेंगे, राइट से लेफ्ट मतलब यहाँ से हमेशा शुरू करेंगे, यहाँ से तीन बीट पकड़ेंगे और लिख लेंगे। मान लीजिए एक और यहाँ पे वन दे दिया रहता है, यहाँ पे एक और वन दे दिया है, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे, तीन बीट को पकड़ेंगे, इससे कौन सा नंबर बनेगा, तो नंबर बनेगा one two four eight sixteen thirty two. तो ये वन ओके है, ये जीरो है और ये वन है, तो ये नंबर को और ये नंबर को ऐड कर लेंगे, जिसका जीरो रहता है उसको ऐड नहीं करते हैं। तो नंबर क्या बन गया, फाइव बन गया, ठीक है ना। तो ये बन गया हमारा फाइव। फाइव को जब लिखेंगे बाइनरी में तो ऐसे ही लिखेंगे वन जीरो वन, लिखाए थे पीछे अभी, आप लोग देख लेंगे। अब दूसरा नंबर, नंबर क्या है, दूसरा मेरा नंबर है, देखिए दूसरा मेरा नंबर है, ये शॉर्टकट कर रहे हैं हम। दूसरा मेरा ग्रुप क्या बनेगा, दूसरा ग्रुप बनेगा ये वाला वन जीरो वन, फिर वही बना वन जीरो वन, तो फिर इसको और इसको ऐड कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा फाइव। अब इसके बाद से ये अकेले वन बच गया, अकेले बचेगा तो अपने मन से दो जीरो ऐड करेंगे, दो जीरो ऐड करेंगे और तब देखेंगे इसको, तो ये हो जाएगा जीरो जीरो वन, तो ये नंबर क्या बनेगा, वन बनेगा, तो यहाँ लिख लेंगे वन। तो ये कितना हो गया एक सौ पचपन, वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव। अब आइए राइट साइड में, तो राइट साइड में आएंगे तो क्या होगा, राइट साइड में भी ग्रुपिंग करेंगे, ग्रुपिंग करेंगे तो यहाँ से तीन का ग्रुपिंग कीजिए तो ये तीन डिजिट हो गया, और तो ये नंबर क्या आया हमारा, तीन डिजिट जो मेरा आया वो क्या आया, यहाँ पे लिख लेंगे, ये आया वन वन जीरो, मतलब इसको ऐड करना है और इसको ऐड करना है, तो इससे बन के क्या आएगा, सिक्स आएगा। अब बच गया अकेले वन, तो दो जीरो यहाँ पे ऐड कर लेंगे, दो जीरो क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, ऐड कर लेंगे दो जीरो, तो फिर क्या बनेगा आपका नंबर, यहाँ पे चेक कर लेंगे। कैसे चेक कर लेंगे, इसको लिख दो वन जीरो जीरो, तो सिर्फ फोर पे वन आ रहा है तो सिर्फ फोर ही हो जाएगा। तो फाइनली मेरा क्या आ गया, फाइनली आ गया कि one one zero one one zero one point one one zero one को कन्वर्ट किए हम बाइनरी से ऑक्टल में, तो ये आ गया one five five point six four, ये आ गया ऑक्टल में। इस तरह से हम लोग बदलते हैं। बदलने वाले में अगर कंफ्यूजन है तो आपको फिर एक बार हम बता दे रहे हैं।
जैसे आपका कोई नंबर दिया हुआ है, ये कोड एक लिख लीजिए, वन टू फोर एट, एक कोड है ये, है ना, कोड हम लिख दे रहे हैं। इससे आप फास्ट बदल पाएंगे डेसिमल से बाइनरी में या बाइनरी से डेसिमल में, इस कोड का यूज करके। पहले ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, उम्मीद है हमको। तो इसको नोट कर लीजिए, आंसर आएगा आपका ये, नोट कर लीजिए। आप लोग क्या बदलना सीख गए, बाइनरी से ऑक्टल में बदलना सीख गए। ओके, इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं आगे बताता हूँ आप लोगों को। तो पेज नंबर फोर्टीन हम बता रहे हैं कि कोई नंबर आपको मान लीजिए दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव, इसको बोल रहा है बदलो, फास्ट बदलने सिखा रहे हैं, इसको बदलो आप बाइनरी में, है ना, बाइनरी में बदलो। फास्ट कैसे बदलते हैं, तो मेरे पास एक कोड है one two four eight sixteen thirty two sixty four, ये टू से मल्टीप्लाई होते जा रहा है, आगे बढ़ते जा रहा है, ये कोड है आपका। अब जहाँ पे वन होगा उसको ऐड करेंगे, जहाँ पे जीरो होगा उसको नहीं करेंगे। पच्चीस आपको लाना है, ट्वेंटी फाइव, तो कैसे लाइएगा, आठ चार बारह तेरह चौदह एक पंद्रह ही आ रहा है, सोलह आठ बीस चार चौबीस, यहाँ से पच्चीस आ जाएगा। तो इसको क्या कर लेंगे, वन कर लेंगे, सोलह और इसमें क्या जोड़ेंगे, आठ जोड़ेंगे, तो इसको भी वन कर लेंगे। सोलह और आठ कितना हो गया, चौबीस, और क्या जोड़ना पड़ेगा आपको पच्चीस लाने के लिए, तो वन जोड़ना पड़ेगा। ये जोड़ेंगे, ये जोड़ेंगे, चौबीस आया, और क्या जोड़ना पड़ेगा, वन जोड़ना पड़ेगा। तो वन को यहाँ ऊपर वन लिख देंगे, जिसको जोड़ना है उसको वन करेंगे, बाकी बीच में जो बचेगा जीरो। ये बदल गया पच्चीस, किसमें, बाइनरी में बदल गया। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, मान लीजिए आपको अठारह को बदलना है डेसिमल से बाइनरी में, तो क्या करेंगे, फिर कोड लिख लेंगे। मेरा कोड क्या है, one two four eight sixteen thirty two बढ़ते जाएगा, सिक्सटी फोर, उसके बाद और आगे जाएंगे तो आ, कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस, ऐसे बढ़ते जाएगा। तो अठारह लाना है आपको, अठारह कैसे आएगा, आठ चार बारह दो चौदह एक पंद्रह, नहीं हो रहा है तो एक आगे बढ़ जाएंगे, तो यहाँ सोलह, सोलह को कर लेंगे वन, ठीक है, और सोलह में और कितना जोड़ेंगे तो अठारह आ जाएगा, दो जोड़ेंगे तो दो को भी कर लेंगे वन, और बाकी जो बच रहा है बीच में उसको जीरो कर लेंगे। तो ये बदल गया आपका अठारह, किस में बदल गया, बाइनरी में बदल गया। ये फास्ट तरीका है डेसिमल से बाइनरी में बदलने का, ठीक है। दोबारा देख लीजिएगा, दो तीन बार देखिएगा, समझ में आ जाएगा अगर कोई कंफ्यूजन हो तो। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। अगला हम लोग लिख लेते हैं page number fifteen, page number fifteen, इसमें हम लोग क्या करेंगे, बाइनरी से ऑक्टल सीख गए, अब लास्ट मेरा है हेक्सा से, हेक्सा डेसिमल से हम लोग बदलेंगे बाइनरी में। बहुत इजी है, बहुत ही इजी है। इसमें भी क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे हम लोग, ईच Each hex digit, each hex digit is represented, represented, each hex digit represented with, with four bit, four bit binary format. Octal 3 bit से रिप्रेजेंट करते हैं और हेक्सल को 4 बिट से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे 0 को रिप्रेजेंट करना है, 0 किसमें है, हेक्स में, और इसको आपको रिप्रेजेंट करना है बाइनरी में, तो कैसे करेंगे? अगर 0 दिया हुआ है आपको हेक्स में, इसको रिप्रेजेंट करना है बाइनरी में, तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? 0 को रिप्रेजेंट करते हैं 4 ठो 0, है ना। 1 को रिप्रेजेंट करना है तो कैसे, ये 1, बाकी 3 ठो 0। 2 को रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे, ये 2 0 0 0, 4 बिट में। जैसे 2 को 4 बिट में बदलना है तो ये कोड लिख लेंगे 1 2 4 8 16, 4 बिट में आपको यूज करना है ना। तो 2 के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको 1 करना पड़ेगा और बाकी सबको क्या करना पड़ेगा, 0 करना पड़ेगा। तो ये 0 0 1 0, 2 रिप्रेजेंट हो गया, है ना। इस तरह से हम लोग थोड़ा फास्ट सीखेंगे रिप्रेजेंट करने। ऐसे ही 3 को रिप्रेजेंट करना है तो क्या लिख लेंगे हम लोग, 1 1 0 0। इस तरह से हम लोग कहाँ तक लिखेंगे, एफ तक लिख लेंगे, 15 तक। 15 को रिप्रेजेंट करना होगा तो क्या कैसे लिखेंगे, देखिए कोड लिख लेंगे यहाँ पे 1 2 4 8 16 32, ये कोड हो गया मेरा। अब 15 को रिप्रेजेंट करना है तो 16, यहाँ जाइएगा तो 16 ज़्यादा हो गया, तो कहाँ से आइएगा, यहाँ से आइएगा। 8, 8 में कितना ऐड करिएगा, 4, तो 12 हो गया। 12 में कितना ऐड कीजिएगा, 2, तो 16, 12 और 2 14 हो गया। 14 में ऐड कीजिएगा 1 तो हो गया 15, मतलब सारा 1 1 हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा 1 1 1 1, 4 ठो 1 हो गया एफ को रिप्रेजेंट करने के लिए। ऐसे बाकी आप लोग बीच का लिख लीजिएगा, 3 के बाद 4 5 6 7 8 9 10 सब लिख लीजिएगा, है ना। और हेक्सा में क्या होगा, 10 को क्या लिखेंगे, 10 को यहाँ ए लिखेंगे, ए बी सी, 15 को हम एफ लिखे हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा शॉर्टकट भी कैसे हम लोग बदल ले रहे हैं फास्ट डेसिमल को बाइनरी में। तो इस तरह से हम लोग लिखेंगे, क्लियर। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं तो आप लोगों को पूरा क्लियर हो जाएगा। पेज 16 एग्जाम्पल हमारा हो गया, सी ए डी ये दिया हुआ है कैड, किसमें दिया हुआ है? हेक्सा में। इसको किसमें बदलने बोल रहा है? बोल रहा है कि बाइनरी में बदलो। बहुत ही इजी है। क्या बोले हैं? ईच डिजिट को फोर बिट में बदल लेना है, बाइनरी के फोर बिट में। डी का मतलब कितना होता है? डी का मतलब होता है ए का मतलब दस, बी का मतलब ग्यारह, सी का मतलब बारह, डी का मतलब तेरह। तो तेरह को किसमें बदलना है? बाइनरी में बदलना है। तो कोड लिख लेंगे, वन टू फोर एट सोलह, तेरह है। तो तेरह में क्या करेंगे? ये चार दो छः एक सात, आठ से शुरू करेंगे तो यहाँ आठ को कर लिए वन, आठ चार बारह, तो बारह दोनों को ऐड किए तो वन वन कर देंगे। और इसमें और कितना ऐड करना पड़ेगा तो तेरह आ जाएगा, वन को ऐड करना पड़ेगा तो इसको भी कर देंगे वन, और बाकी जो बच गया जीरो। तो किस क्या हो जाएगा यहाँ पे? डी को बदलेंगे तो वन वन जीरो वन। अब ए को बदलेंगे, ए को बदलेंगे तो कितना हो जाएगा? ए का मतलब होता है दस, ए का मतलब क्या होता है? ए का मतलब होता है टेन। तो टेन को बदलने के लिए फिर कोड लिख लेंगे यहाँ पे, वन कोड लिख लेते हैं, one two four eight, eight के बाद सोलह, टू से मल्टीप्लाई होते जाता है, सोलह के बाद बत्तीस, बत्तीस के बाद चौंसठ। तो अब हमको दस लाना है, दस कैसे लाएंगे? इसको जोड़ के देखो चार दो छः एक सात, दस नहीं आ रहा तो यहाँ से शुरू करेंगे आठ से। तो इसको क्या करना पड़ेगा हमको? इसको हमको करना पड़ेगा, इसको हमको वन करना पड़ेगा। आठ, आठ में और कितना जोड़ेंगे? चार जोड़ देंगे तो बारह हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, तो आठ को नहीं, चार को नहीं जोड़ेंगे, आठ में हम दो जोड़ेंगे तो दस आ गया, तो इसको वन कर लेंगे, और जो बच गया उसको क्या कर लेंगे? जीरो। मतलब इसको और इसको ऐड करने से दस हो गया तो इसको वन लिख लेंगे, और जो बचा उसको जीरो लिख लेंगे। इसके लिए जीरो लिख लेंगे और इसके लिए जीरो लिख लेंगे, ठीक है। समझ में आया? समझ में आया तो इसको नोट कर लेंगे, इसको हम लोग नोट कर लेंगे, ठीक है। चार और ये है वन। तो मेरा कोड बदला, कोड बदल के क्या आया? कोड बदल के आया वन जीरो वन जीरो। अब बच गया सी, सी को बदल लेंगे तो सी को बदलने के लिए फिर क्या करेंगे? कोड लिख लो, कोड लिखने सिखा दिए हैं। कोड कैसे लिखते हैं? तो वन टू फोर एट सोलह। और सी का मतलब कितना होता है? सी का मतलब होता है ए का मतलब दस, बी का मतलब ग्यारह, सी का मतलब बारह। तो यहाँ लिख लेंगे बारह। बारह लाना है तो बारह लाने के लिए क्या करना पड़ेगा? चार दो छः एक सात नहीं होगा, आठ से शुरू करेंगे, आठ चार बारह यहीं से आ जाएगा। तो इसके ऊपर हम लोग दे देंगे ये वन कर देंगे आठ, और कितना जोड़ेंगे तो बारह आ जाएगा चार, तो इसको भी वन कर देंगे, बाकी को जीरो कर देंगे। तो कोड बदल के क्या आया? वन वन जीरो जीरो। तो फाइनल आंसर क्या हो गया? फाइनल आंसर मेरा ये हो गया कि जब बदलेंगे सी ए डी को हेक्साडेसिमल से बाइनरी में तो मेरा आंसर आएगा one one zero zero. Left वाला सबसे लेफ्ट में लिखेंगे, उसके बाद ये वाला, ये है मेरा वन ज़ीरो वन ज़ीरो और उसके बाद लास्ट लास्ट मेरा क्या है? वन वन ज़ीरो वन। ये किसमें बदल गया? ये बदल गया बाइनरी में। तो इसको इरेज कर देते हैं और यही मेरा हो गया फाइनल आंसर, यही मेरा हो गया फाइनल आंसर। इसको आप लोग नोट कर लेंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को कन्वर्जन बहुत ही अच्छा से क्लियर हो गया होगा, कन्वर्जन में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। शॉर्टकट भी आप लोग को बदल बता दिए कि कैसे हम लोग बदलते हैं। जैसे मान लीजिए आपको दिया हुआ है वन वन ज़ीरो वन, आप बोलेगा कि इसको बदलिए आप डेसिमल में, फास्ट जल्दी बदलिए, तो क्या करेंगे, यहाँ कोड फट से लिख लेंगे वन टू फोर एट सोलह, इसके ऊपर नंबर चिपकाते जाएंगे। यहाँ पे क्या है वन, यहाँ पे क्या है जीरो, यहाँ पे क्या है वन, यहाँ पे क्या है वन, वन वाला को ऐड कर लेंगे, जीरो वाला को छोड़ देंगे, तो ये सबको ऐड कर लेंगे, कितना आ गया आठ चार बारह एक तेरह, तो तेरह हो गया इसका डेसिमल वैल्यू। इसका डेसिमल वैल्यू कितना हो गया, डेसिमल वैल्यू हो गया थर्टीन। कैसे बदल लिए हम लोग फास्ट कोड लिख के, है ना, कोड के ऊपर वन और जीरो जहाँ लिखा हुआ है उसको चिपका देंगे, और जहाँ वन रहेगा उसको ऐड करेंगे, जहाँ जीरो रहेगा उसको छोड़ देंगे, ठीक है। तो थर्टीन आ गया। तो फास्ट कन्वर्जन हम लोग सीख गए कि बाइनरी से डेसिमल में फास्ट कैसे बदलेंगे, डेसिमल से बाइनरी में फास्ट कैसे बदलेंगे, ये कोड का यूज करके। ये कोड कैसा है, वन है, उसके बाद टू है, उसके बाद फोर है, फिर एट बढ़ते जाएगा, टू से मल्टीप्लाई होते जाएगा, है ना, ये ऐसे, ठीक है। तो इसका यूज करके हम लोग कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, कन्वर्जन बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हेक्स से बाइनरी क्लियर हो गया आप लोगों को, हेक्स से बाइनरी। अब बाइनरी से हेक्स जो मेरा लास्ट है वो आप लोगों को बता देते हैं। लास्ट नहीं है अभी, हमारा ऑक्टल से बचा हुआ है, तो पहले ये देख लीजिए पेज नंबर सोलह। नेक्स्ट लिखिए पेज नंबर सत्रह। मेरा नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है बाइनरी से binary to hex. Binary से हेक्स में कैसे बदलते हैं, ये भी बहुत ही इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसमें क्या करते हैं, इसमें हम लोग group of group of four bit किसमें हो जाएगा, वन बिट बाइनरी का फोर बिट और one bit one digit of hex. चार ठो बिट मिलाएंगे बाइनरी का तो हेक्स का एक डिजिट बनेगा। जैसे एग्जाम्पल देते हैं तो आप लोगों को पूरा क्लियर हो जाएगा। अभी एग्जाम्पल लिख लीजिए। एग्जाम्पल में दिया हुआ है एक question one zero One one zero one zero one, इसको बोल रहा है कि ये दिया हुआ है आपको बाइनरी में, और इसको किसमें बदलिए, इसको बदलिए आप हेक्साडेसिमल में। तो बहुत ही इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है। करना क्या है, चार चार का इस बार आप लोगों को ग्रुपिंग करना है। तो लेफ्ट से शुरू कीजिए, चार बिट ले लीजिए, एक ग्रुप बन गया। और इसे नंबर क्या बनेगा कैसे जानेंगे, कोड लिख लेंगे। कोड क्या है, वन टू फोर एट। तो वन के जगह पे क्या है, वन, ये ऑन है तो इसको, यहाँ पे जीरो है तो इसको छोड़ देंगे, यहाँ पे वन है तो इसको ऐड कर लेंगे, और यहाँ पे जीरो है तो इसको छोड़ देंगे। तो क्या नंबर बना, पाँच नंबर बना, फोर प्लस वन फाइव बन गया मेरा नंबर। चार बीट का ग्रुपिंग किए और उस चार बीट के ग्रुपिंग से मेरा जो नंबर निकल के आया, क्या नंबर निकल के आ गया, फाइव। ऐसे ही फिर नेक्स्ट चार बीट का ग्रुपिंग करेंगे, इससे मेरा नंबर क्या निकलेगा, वन जीरो वन वन। तो यहाँ कोड लिख लेंगे, कोड है मेरा वन टू फोर एट। तो जहाँ जहाँ आपका वन है उसको ऐड करना है। तो यहाँ पे वन है तो इसको ऐड कर लेना है, यहाँ यहाँ पे वन है तो इसको ऐड कर लेना है, यहाँ पे वन है तो इसको ऐड कर लेना है। तो आठ और दो दस और एक ग्यारह, तो नंबर क्या बन के आ गया, ग्यारह। लेकिन हमको किसमें लिखना है, हेक्सा में लिखना है। तो ग्यारह को हेक्सा में क्या लिखते हैं, ग्यारह को हेक्सा में लिखते हैं बी। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बी। तो मेरा क्या आंसर हो गया, बी फाइव। हेक्सा में बदल के आ गया बी फाइव। क्लियर, उम्मीद है कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बाइनरी टू हेक्स। नेक्स्ट लिखेंगे हम लोग छठा, नेक्स्ट लिखेंगे हम लोग सिक्स। इसमें क्या है, hex to hex to hex to binary तो हम लोग सीख गए हैं, हेक्स से बाइनरी टू हेक्स सीख गए हैं, हेक्स टू बाइनरी भी सीख गए हैं। अब हम लोग को सीखना है hex to octal, hex to octal. Hex to octal के लिए क्या करेंगे, इजी मेथड क्या है, इजी मेथड ये है कि हेक्स से आप बदल लो बाइनरी में, और बाइनरी से किसमें बदल लो, ऑक्टल में, तो आपको इजीली बदल जाएगा। जैसे एग्जांपल देते हैं, जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है आपका सी ए एफ ई, ये दिया हुआ है हेक्स में, और इसको आपको किसमें बोल रहा है बदलने, इसको बदलने बोल रहा है ऑक्टल में। ऑक्टल में बदलना बदलने बोल रहा है, तो डायरेक्टली बदलने से।
बदलने के लिए बड़ा मेथड होगा जो कि जनरल मेथड आप लोग को बताए हैं। हम लोग को शॉर्टकट यूज़ करना है अभी तो शॉर्टकट में क्या करेंगे, इसको बदल लेंगे पहले बाइनरी में और तब उसके बाद ऑक्टल में बदल लेंगे। तो इसको हम बाइनरी में बदल लेते हैं, मतलब इसको कितना बीट में लिखना है, चार बीट में लिखना है ई को। ई का मतलब होता है पंद्रह, अब पंद्रह को जब चार बीट में लिखेंगे तो हो जाएगा वन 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 वन, तो लिख लेंगे वन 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 वन। उसके बाद एफ, सॉरी यहाँ पे ई को लिखेंगे तो यहाँ पे जीरो, एफ को लिखेंगे तो ई का मतलब होता है चौदह, है ना, सॉरी ई का मतलब होता है चौदह, तो उसको लिखेंगे तो हो जाएगा वन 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 जीरो। उसके बाद क्या लिखेंगे, एफ को लिखना है तो एफ को बदलेंगे तो हो जाएगा वन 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 वन। उसके बाद है ए, ए का मतलब होता है दस, दस को कैसे बदलेंगे, लिख लो कोड वन टू फोर एट, ये और ये वन होगा और बाकी जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन जीरो वन जीरो। उसके बाद सी को बदलना है तो यहाँ लिख लो सी, सी बराबर कितना होता है, ए बराबर दस, बी बराबर, ए बराबर दस, बी बराबर ग्यारह, सी बराबर तेरह। तो इसको बदलेंगे तो क्या हो जाएगा वन टू फोर एट, तो ये हो गया ये और ये और ये वन, बाकी जीरो, तो ये बदल गया वन वन जीरो वन। तो फाइनल आंसर मेरा क्या आ गया, फाइनल आंसर मेरा आ गया बाइनरी में ये बदल गया, ये किसमें बदल गया, बाइनरी में बदला, लेकिन हमको क्या करना है, ऑक्टल में बदलना है ना, तो बाइनरी को अब ऑक्टल में बदल लेंगे। ये मेरा आया बाइनरी में बदलने के बाद, ये बाइनरी में बदल गया। अब इसको ऑक्टल में बदलना है, तो ऑक्टल में बताने बताए हैं तीन तीन बीट का ग्रुपिंग कर लेंगे, ये तीन बीट, ये तीन बीट, ये तीन बीट, ये तीन बीट, ये तीन बीट और ये तीन बीट। तो इसको जब तीन बीट में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, वन वन मतलब ये सिक्स आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, ये सिक्स आ जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स, और ये कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, चार और एक पाँच हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, चार और एक पाँच हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। तो ये हमारा बदल गया ऑक्टल में। ऑक्टल में बदलेंगे तो क्या आ जाएगा, ऑक्टल में बदलेंगे तो आ जाएगा one five five three seven six, ये आ गया हमारा ऑक्टल में। मतलब कि हमारा फाइनल आंसर कितना आ गया, one five five three seven six. क्या किए हम लोग, हेक्साडेसिमल को पहले बाइनरी में बदल लिए और बाइनरी से फिर ऑक्टल में बदल दिए। बाइनरी में बदलने के लिए क्या किए, उसको चार के ग्रुपिंग में तोड़ दिए, और ऑक्टल में बदलने के लिए क्या किए, जो बाइनरी नंबर आया उसको तीन तीन के ग्रुपिंग में लेके लिख दिए, है ना। तो ये क्लियर हो गया आप लोगों को, आप लोगों को क्लियर हो गया कि ऑक्टल से हेक्सा में कैसे बदलेंगे, ठीक है। अब लास्ट है हमारा पेज अट्ठारह, पेज उन्नीस।
कन्वर्जन का ये लास्ट है, ये है octal to hex, octal to hex. तो इसमें भी क्या करेंगे, ये हम लोग डायरेक्टली बदल लेंगे। ऑक्टल में दिया हुआ है, इसमें भी क्या करेंगे, पहले ऑक्टल को किसमें ले जाएँगे, बाइनरी में ले जाएँगे, और फिर बाइनरी से किसमें बदल देंगे, हेक्सा में बदल देंगे। जैसे कि एग्जाम्पल दे देते हैं, पूरा क्लियर हो जाएगा। दिया हुआ है वन टू फोर सेवन, ये किसमें दिया हुआ है, ऑक्टल में दिया हुआ है। इसको किसमें बदलने बोल रहा है, हेक्सा में बदलने बोल रहा है। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले ईच को बदल लेंगे बाइनरी में। तो बाइनरी में हो जाएगा वन वन वन, फोर कितना हो जाएगा zero one two one two four, तो वन जीरो जीरो। उसके बाद टू, तो टू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा आपका zero one zero. Three bit में लिखेंगे। अब उसके बाद हम लोग फोर, उसको फोर बिट में कन्वर्ट करेंगे। वन को क्या लिख लेंगे, जीरो जीरो वन। ये आ गया आपका बाइनरी में, ये हमारा बदल गया बाइनरी में। अब इसको क्या करना है, इसको हम लोग को कन्वर्ट कर लेना है, इसको हमको कन्वर्ट कर लेना है फोर बिट के ग्रुपिंग में, तब ना बदलेगा हमारा हेक्सा में। तो चार बिट का ग्रुपिंग मार देते हैं, इस पे ग्रुपिंग लगा देते हैं चार चार बिट का। ये चार बिट, एक दो तीन चार बिट, एक दो तीन चार बिट। तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सात, और ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा वन टू फोर एट। तो ये वन है, ये जीरो है, और, और ये वन है, ये जीरो है, तो ये हो जाएगा आठ दो दस। तो दस को क्या लिखते हैं हेक्सा में, दस को हेक्सा में लिखते हैं ए। ये दस आया तो इसको हेक्सा में क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे। और ये लास्ट हो गया हमारा, यहाँ पे वन है मतलब टू, तो इसको लिख लेंगे टू। तो फाइनल आंसर क्या आ गया, टू ए सेवन। ये बदल गया आपका ऑक्टल से हेक्सा डेसिमल में, ठीक है। तो कन्वर्जन हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। बाइनरी सिस्टम हम लोग पढ़े, इसमें हम लोग क्या पढ़े, किसी भी सिस्टम को किसी दूसरे सिस्टम में कैसे बदलेंगे। हम लोग जनरल पढ़ लिए कि एक सिस्टम को दूसरे सिस्टम में कैसे बदलेंगे, और उसके बाद से जो कॉमन सिस्टम हम लोग का डिजिटल में यूज होता है, बाइनरी, डेसिमल, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल, तो ये सब के बारे में हम लोग एक एक करके कन्वर्सन पढ़ लिए। उम्मीद है कि आप लोगों को पूरा अच्छा से क्लियर हो गया होगा, नहीं तो दोबारा वीडियो आप फिर देख सकते हैं। एक एक चीज़ को हम क्लियर किए हैं, फास्ट मेथड भी बताए हैं कि कन्वर्जन का फास्ट मेथड क्या है, कैसे हम लोग बदलते हैं, आप लोगों को हम बताए हैं कि एक कोड लिख लेंगे हम लोग one two four eight सिक्सटीन, थर्टी टू, सिक्सटी फोर ऐसे बढ़ते जाएगा। कोई भी नंबर दिया, जैसे मान लीजिए आपको चालीस दिया है और इसको बोलेगा कि बदलिए आप किसमें, बाइनरी में बदलिए, तुरंत बदलिए, तो कैसे करेंगे, चालीस। तो चालीस क्या है, चालीस हमारा, इसको जोड़ के देखते जाएंगे, तीन और चार सात और आठ पंद्रह और सोलह, पंद्रह और सोलह इकतीस, तो नहीं हो रहा है, तो चालीस इससे ज़्यादा है बत्तीस, तो ये जोड़ेंगे तो चालीस आ जाएगा, तो इसको वन कर लेंगे। और बत्तीस में अगर सोलह जोड़ देंगे तो चालीस से ज़्यादा हो जाएगा, तो बत्तीस में हमको किसको जोड़ना पड़ेगा, आठ को, तो इसको भी वन कर लेंगे। बाकी जितना बच गया सबको जीरो कर देंगे। इसको और इसको ऐड करने से चालीस आ रहा है तो इसको वन कर देंगे और ये सबको जीरो कर देंगे। तो कोड मेरा क्या बन गया बाइनरी का, ये बन गया one zero one zero zero zero, ये बन गया हमारा कोड। ठीक है, ये बदलने के बाद क्या आएगा, ये आ जाएगा one zero one zero zero zero, ये आ गया बाइनरी में। तो इस तरह से फास्ट कन्वर्जन करने आप लोगों को बताए। वैसे ही अगर दिया हुआ है ऐसा कोई नंबर, अगर आपको बाइनरी में दिया हुआ है कोई भी नंबर और इसको कोई बोलेगा कि तुरंत तुम बदल दो इसको डेसिमल में, तो खाली क्या करना है आपको, बहुत ही ईजी है। क्या करना है, यहाँ पे वैल्यू लिखते जाना है। यहाँ पे one two four eight sixteen thirty two और सिक्सटी फोर और उसके बाद वन ट्वेंटी एट, ऐसे टू का मल्टीप्लाई होकर बढ़ते जाएगा। जहां जहां वन है उसको ऐड कर लेना है, यहाँ वन है तो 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 ऐड कर लेना है, इसको ऐड कर लेना है और इसको ऐड कर लेना है और सीधे लिख देना है। तो एक सौ अट्ठाईस में कितना आप लोगों को जोड़ लेना पड़ेगा, ये हो जाएगा आपका तीन और चार सात और सात और सोलह, ये हो जाएगा आपका अड़तालीस और अड़तालीस और चार बावन चौवन पचपन, मतलब एक सौ अट्ठाईस में पचपन जोड़ दीजिए तो ये जाएगा आठ पाँच पाँच दो सात एक आठ, ये वन, ये आ जाएगा वन एट थ्री। देखिए कितना जल्दी बदल गया है ना, कुछ नहीं करना पड़ा, कोड लिखे और कोड के ऊपर जहां जहां वन आया उस नंबर को ऐड करते चले गए, जहां जहां वन आया उसको ऐड करते चले गए। इस तरह से आपका बाइनरी से तुरंत हम बदल दिए डेसिमल में। तो ये शॉर्टकट मेथड था जो कि आप लोगों के साथ हम डिस्कस किए। तो इस तरह से हम लोग इसको कंप्लीट करते हैं इस वीडियो को। हम लोग कन्वर्जन सीख गए हैं। अगले लेक्चर में हम लोग एरिथमेटिक ऑपरेशन पढ़ेंगे कि बाइनरी नंबर को या कोई दूसरे नंबर को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं और उसको ऐड कैसे करते हैं, सब्सट्रैक्ट कैसे करते हैं, है ना। बाइनरी पे हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे क्योंकि डिजिटल में हम लोग को बाइनरी पे ज़्यादा फोकस करना है। अदर सिस्टम के बारे में भी थोड़ा बहुत बताएंगे, जैसे ऑक्टल और हेक्सा को भी। डेसिमल को मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना और ऐड करना, सब्सट्रैक्ट करना आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो हम लोग फोकस करेंगे बाइनरी, ऑक्टल और हेक्सा पे, उसमें भी हम लोग बाइनरी पे ज़्यादा फोकस करेंगे। एडिशन सब्सट्रैक्शन में आप लोगों को उम्मीद है पूरा दिक्कत होता होगा, एडिशन में भी मुझे मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोगों को दिक्कत होता होगा। हम ऐसे ऐसे एडिशन देंगे, जो कि आपको ईएस में क्वेश्चन पूछे हुए हैं, उस तरह के क्वेश्चन में आप फंस जाइएगा। तो उसको अच्छे से देखिएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा, आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। कन्वर्जन में हमको उम्मीद है आपको अब कभी दिक्कत नहीं आने वाला है। अच्छे से आप वीडियो को एक दो बार देख लीजिए। अगर उसके बाद भी कोई डाउट बचता है तो मेरा Email id भी दिया हुआ है, या कमेंट में आप लिखिए कि सर हमको थोड़ा सा हेल्प कर दो, मैं बता दूंगा। ओके, तो इस वीडियो को मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को जो भी वीडियो वगैरह मेरा आएगा वो देखने को मिलेगा, या किसी को सजेस्ट भी करना होगा तो आप लोगों के सब्सक्रिप्शन में रहेगा, इजीली आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो आप लोग जरूर इसको सब्सक्राइब कर लीजिए।